सो अगर आप लोग एक बाइक या फिर एक कार रेंट करने का सोच रहे हैं when you go to your next holiday, अगर आप इस दिवाली पे जा रहे हैं या फिर दिवाली के बाद जा रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि वहाँ पे जाके, हम लोग जयपुर गए थे रेंट किया था, लेट्स आप कहीं भी जा रहे हो इंडिया में, and if you are planning to rent a bike और कार, तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन कौन सी जो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है when you get a car और अ बाइक, क्या क्या चीज़ें वो आपके ऑपरेटर के साथ कंफर्म करनी है, रिफंड कैसा है, कैसे बुकिंग की प्रोसेस है, क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, पॉइंट्स जो आपको नोट करने हैं, वो सब मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, ताकि आप जो अपनी बाइक या फिर कार रेंट करें तब आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, सब चीज़ें स्मूथली जाए। और लास्ट में मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है जयपुर का bike rent करने का, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, ताकि अगर आप मेरे जैसी कोई प्रॉब्लम में फंसे बाइक या फिर कार रेंट करने के बाद, तब आपको पता चले कि आपको कौन कौन से स्टेप्स है वो लेने हैं। So hello guys and welcome back to a very important video जो आपको डेफिनेटली मिस नहीं करना चाहिए। So let's begin. So first thing जो आपको आपके सिटी के बारे में सर्च करना है वो कि कौन कौन सी वेबसाइट्स है या फिर कौन कौन से प्रोवाइडर है जो आपकी सिटी में आपको व्हीकल्स या फिर कार या बाइक प्रोवाइड कर रहे हैं रेंट पे। आप उसका थोड़ा रिसर्च कर लीजिए, गूगल पे आपको डेफिनेटली सारे रिव्यूज़ है वो मिल जाएंगे। मैं जब जयपुर जा रहा था तब मेरे पास 3 या 4 ऑनलाइन वेबसाइट्स थी। बाय the way वो सारी वेबसाइट की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो अगर आप जयपुर जा रहे हो तो you can check it out. और जहाँ से मैंने बुक किया था उसकी लिंक भी यहाँ पे आ रही होगी, तो आप वहाँ से बुक कर सकते हैं। मेरा एक्सपीरियंस थोड़ा अच्छा रहा, तो आप वेबसाइट्स चेक कर सकते हैं। ऑपरेटर है कोई जो ऑफलाइन प्रोवाइड कर रहा है तो वहाँ के रिव्यूज़ भी आप गूगल पे देख सकते हैं, फोटोज़, कौन कौन सी बाइक्स है उनके पास वेबसाइट पे, क्या रेंज है बाइक्स की, कितना पर आवर का या फिर पर डे का चार्ज है। काफ़ी सारी जगह पे वो पूरे वीक का भी चार्ज देते हैं। तो do some research, आप देखिए आपको कौन सा अच्छा पड़ रहा है। और दूसरी चीज़ रिसर्च में जो मेन इंपॉर्टेंट है वो कि आपके सिटी के अकॉर्डिंग आपके लिए कौन सी बाइक अच्छी रहेगी, वो ज़रूर देखिए। सो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है। अगर आप सिटी टू सिटी ट्रैवल करें, जैसा जयपुर से किसी हाईवे से हो गए कहीं नज़दीक वाले सिटी में जा रहे हैं, I would highly recommend कि आप एक अच्छी सी बाइक ले 250-300 सीसी वाली, गियर वाली, ताकि आपको हाईवे टू हाईवे जाने में बहुत ईजी रहे। बट अगर आपका ट्रैवल स्ट्रिक्टली सिटी के विदिन ही है, I would recommend कि आप activa या फिर ऐसी कोई लाइट सी बाइक ले 150 सीसी या विदाउट गियर वाली। ट्रस्ट मी, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा सिटी में घूमने में। ओके, सो नेक्स्ट थिंग जो आपको चेक करनी है वो ये है कि जो रेट्स है बाइक्स के वो क्या है अक्रॉस the websites, और वहाँ पे जो आपका लोकल प्रोवाइडर है वो भी उसके पास क्या क्या रेट्स है, पर आवर के रेट क्या मिल रहा है आपको, पर डे के भी मिल रहे हैं तो वो क्या मिल रहा है। और अगर आप 3-4 दिन, 5 दिन या फिर इवन फॉर अ वीक आप वहाँ पे रुक रहे हैं तो पूरे वीक का जो रेट है वो आपको क्या मिल रहा है, वो भी काफ़ी सारे लोगों के पास पैकेजेस होते हैं, तो डेफिनेटली चेक that out. उसके साथ जो फ्यूल है वो इंक्लूडेड है या नहीं है, आपको फ्यूल डलवाना है, फ्यूल वो लोग देंगे या फिर उसकी जो रिटर्न की पॉलिसी है वो क्या है, कैंसलेशन की पॉलिसीज क्या है। उसके साथ साथ बहुत सारी छोटी मोटी चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी है उसकी वेबसाइट पे आपको मिल जाएगी। सो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें आप चेक कर लीजिए। सो now third point, और I think ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जब आप बाइक या फिर कार रेंट कर रहे हो, तो आप जब भी कार या बाइक फाइनल करें, लेने जाए डिलीवरी, तब आप पूरी कंडीशन बाइक या कार की चेक करें, कहीं पे स्क्रैच है, कहीं पे कलर है वो निकल गया है, कहीं पे कलर ऑफ है, कोई अलग कलर है, या फिर कोई चीज़ है वो टूटी हुई है, let's say wing mirrors है वो टूटे हुए है, या फिर मिरर टेढ़े है, या फिर कोई भी चीज़ आपको जो नॉर्मल नहीं लग रही है बाइक या कार में, make a video of it. और हर एक एंगल से आप फोटो ले लीजिए बाइक या फिर कार की, और जो भी प्रॉब्लम्स आपको दिख रही है बाइक या कार में वो वहीं पे आप जो आपको डिलीवरी दे रहा है वो बंदा उसको दिखाइए और बोलिए ये मैंने फ़ोटोज़ खींच लिए या फिर ये मैंने वीडियो शूट कर लिए, इतनी सारी प्रॉब्लम्स है आपकी बाइक में। और दूसरा जो आपको ध्यान रखना है वो जब आप बाइक ले तब उसका फ्यूल जो मीटर है वो देख ले, उसकी भी फ़ोटो खींच ले और उसको भी आप कंफर्म करवा ले जो आपको डिलीवरी दे रहा है उस बंदे से कि ये सारी चीज़ें आपकी बाइक में है जो कंडीशन में मैं ले रहा हूँ। क्योंकि जब आप बाइक सबमिट करने जाओगे, वापस उसे रिटर्न करने जाओगे, तब आपको शायद ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है कि भाई जब हमने बाइक या कार दी थी तब ये तो प्रॉब्लम नहीं था, आप ये करवा के लाए हो। तो आपके पास अगर वीडियो या फिर फोटोज है तो प्रूफ रहेगा कि नहीं भाई जब हम लेके गए थे तब ये सिचुएशन थी, तभी बाइक ऐसी थी, हमारा कोई फॉल्ट नहीं है। सो यहाँ पे आपकी सेफ साइड के लिए वीडियो फोटोज ले ले। उसके बाद जो आपको चेक करना है वो ये है कि आपकी जो लाइसेंस प्लेट है जो बाइक या कार पे है वो गवर्नमेंट अप्रूव्ड है या नहीं है। अगर रेंट पे दे रहे तो वो येलो कलर की होनी चाहिए। उसके बाद आप लोग फ्यूल मीटर तो आपने देख लिया, आप किलोमीटर्स ड्रिवन है वो भी देख लीजिए कि कितने किलोमीटर्स चली है, उसकी भी फोटो खींच ली तो आपको पता चलेगा कि है या नहीं है। फिर टायर पे जो प्रेशर है वो चेक करिए। टायर पे एक बार आप चेक कर लीजिए कि टायर में कहीं पंचर या फिर कोई और तो प्रॉब्लम नहीं है। हमारे में प्रॉब्लम था, टायर में सब पूरा निकल रहा था जहाँ पे वो पंचर किया था वो हमने अनफॉर्चुनेटली देखा नहीं, उसकी वजह से हमें एक और बार पंचर करवाना पड़ा। सो you make sure कि आप टायर पूरा एक बार चेक कर लीजिए, रिम्स वो सब भी चेक कर लीजिए कहीं कुछ बैंड तो नहीं है, और फिर ही उसके बाद आप डिलीवरी लीजिए। Now last जो चीज़ आपको चेक करनी है before taking the delivery is आप एक बार राउंड लगा के देखिए, कार है या फिर बाइक है, आप एक डेफिनेटली आधा किलोमीटर या 1 किलोमीटर का चक्कर लगा लीजिए ताकि आपको पता चल जाए कि राइड में कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाइक है तो फिर उसके हैंडल में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कार है तो स्टीयरिंग व्हील में प्रॉब्लम नहीं है, ब्रेक सही से चल रही है, एक्सेलेटर सही से चल रहा है। और हमारे साथ जो प्रॉब्लम हुआ था जो मैं आपको थोड़ी देर में शेयर करूंगा, वो हमें चलाने के बाद ही पता चला था कि ये प्रॉब्लम है। तो आपको चलाने के बाद काफ़ी सारी चीज़ें पता चलेगी। डेफिनेटली एक टेस्ट ड्राइव ले लीजिए, आपको कोई भी प्रॉब्लम होगा इंजन में, हैंडलिंग में या फिर कहीं भी ब्रेकिंग में तो पता चल जाएगा और आप वहीं पे मना कर सकते हैं कि भाई ये बाइक हमें नहीं चाहिए। Now next जो चीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी है, जो हमारे साथ हुई थी, मैं आपको एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। हमने जो KTM book करवाई थी वो KTM में एक मेजर प्रॉब्लम था। बाय the way हमने जो KTM है वो टेस्ट राइड नहीं की थी, यही हमारा प्रॉब्लम है, इसलिए मैंने वो पॉइंट इंक्लूड किया है। आप बाइक लो, टेस्ट राइड करो, क्योंकि जब हम KTM को 40 किलोमीटर के ऊपर की स्पीड से चला रहे थे जयपुर सिटी के अंदर, तब उसका पूरा इंजन वाइब्रेट कर रहा था और उसकी वजह से हम लोग बहुत परेशान हुए, क्योंकि जब पूरा इंजन वाइब्रेट करता है ना तो पूरी बाइक वाइब्रेट करती है, तो आपको कॉन्फिडेंस नहीं रहता कि आप निकाल पाओगे या नहीं, चला पाओगे या नहीं। और हम लोग एक्चुअली जयपुर से थोड़े बाहर निकल गए थे and that's why we couldn't come back and drop off the bike. So हमने वो बंदे से बात की, वो बंदा अच्छा था, तो उसने बोला कि आप एक काम करो, बाइक शाम को ले आओ, ड्रॉप ऑफ कर दो, मैं उसके सामने आपको एक नई बाइक दे दूंगा।
सो वो KTM हमने ड्रॉप ऑफ की, उसने जो एक दिन का चार्ज था जो बनता भी है क्योंकि हमने एक दिन पूरी बाइक रेंट पे ली थी, वो कट करके हमें बाकी 2 दिन के जो पैसे थे वो रिफंड कर दिए। So that's why I am also mentioning के रिफंड पॉलिसी भी आप चेक करिए, ताकि अगर उस बंदे ने वहाँ पे 3 दिन के पैसे हमारे काट लिए होते so we couldn't do anything, क्योंकि हमने बाइक प्रॉपर चेक करके नहीं ली थी और उनकी पॉलिसी की वजह से अगर हमें 3 दिन के पैसे देने पड़ते तो वो देने पड़ते। पर वो बंदा अच्छा था और उनकी पॉलिसीज अच्छी थी, इसीलिए उन्होंने सिर्फ एक दिन का पैसा काटा, 2 दिन के पैसे हमें वापस दे दिया और उसी पैसे से हमने एक और बाइक बुक करी। और this time we did every check, जो मैंने इस वीडियो में मेंशन के सारे चेक कर लिए। प्रॉपर बाइक थी, प्रॉपर हम 2 दिन घूम पाए और सभी अच्छी तरीके से हो गया। और इसीलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ ताकि हम लोग जो फंसे थे ऐसा आप ना फंसो, आपकी जो जर्नी वो ख़राब ना हो, आपका जो एक्सपीरियंस है वो ख़राब ना हो। And that's why I'm making this video. So guys, that's it for today's video. Thank you so much for watching. But अगर ये वीडियो आपको पसंद आया then like, comment और सब्सक्राइब तो कीजिए ही, बट ये डेफिनेटली वीडियो सबके साथ शेयर कीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स फैमिली में जो भी ट्रिप पे जा रहे हैं उनको ये काफ़ी हेल्पफुल रहे। और इसी के साथ मैं एक बात बोलना चाहूँगा, जयपुर की जो हमारी ट्रिप है उसके वीडियोस अपलोडेड है हमारी चैनल पे, 3 डेज़ की आइटनरी भी है और टूर गाइड के साथ हमने पूरा आमेर फोर्ट भी दिखाया है। तो अगर आपको देखना है link will be in the description, definitely check it out. बहुत ही अमेजिंग कंटेंट बनाया और vlogs जो है जयपुर के वो अब धीरे धीरे शुरू होंगे। सो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, hit that subscribe button and also hit the notification bell icon ताकि जो vlogs लाए वो उसकी सबसे पहले आपको अपडेट मिले। Will see you guys in our next video. Bye.